पंजाब कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और विदायक सुक्पाल सिंग खैरा की ग्रफतारी के बात सी कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी में तना तनी का माहल है। दोनों पार्टियों के रिष्टे में गर्माहट देखने को मिल रही है। खेरा की ग्रफतारी का असर अब सीधा सीधा लोकसबर चुनाब 2024 के लिए बनाए गए इंडिया गटवंदन पर भी दिखाई दे रहा है। अब इस पूरे मामले में कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और राश्ट्रिय अध्यक्ष मल्ले कर जिन खडगे ने प्रतिक्रिया दी है। हाला कि दोनों विपक्षी दल राश्ट्रिय इस्तर की गटवंदन की बैठक में शामिल भी होते रहे हैं। वहीं ऐसा पहली बार है जब कॉंग्रेस के राश्ट्रिय इस्तर की ओर से आम आदमी पार्टी के खिलाब प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। दोनों दलों की आरोफ प्रतियरोफ की राजनीती के बाद से राजनीतिक गलियारे में चर्चा का माहौल गर्म है। माना जा रहा है कि दोनों दलों के बीच अब पंजाब ही नहीं, राश्ट्रिय इस्तर पर भी रिष्टे बिगड़ सकते हैं, जिसका सीधा सीधा असर इंडिया गटवंधन पर दिखाई देगा। गौर्तलव है कि पंजाब कॉंग्रेस विदायक सुखपाल सिंग खैरा को साल 2015 ड्रक्स केस्क से जुड़े मामले में ग्रफतार किया गया है। जिसके बाद से कॉंग्रेस पंजाब की मान सरकार के खिलाब हमलावर है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर कॉंग्रेस के प्रतिनिदी मंडल ने राज्यपाल से मुलाकात कर उनसे हस्त शेप की मांग की है। वहीं आम आदमी पार्टी ने भी कॉंग्रेस पर हमला बोला है। गवर्नर नो कोई भी इव्यक्ति मिल सकता है। स्यासी पार्टी मिल सकते हैं सर्दानक हाग क्या होना था मिलता है। पर ओहोगले ही थाबत कर दिया कि सारे कठे हो गया। गवर्नर साथ भी करें पंजाब सरकार तो बहुत है खुशन है वह भी तो बीजेपी दे बुला रहे देता हुड़ता ही कांग कर देया। पर गवर्नर साथ भी नहीं कोई राहत नहीं दे सकते। क्योंके एक ता केस बड़ा मजबूत है। नमबर दो थे जुडिशियर प्रोसेस रही सारा कुशोर्या कोड़े विच केस लंबत है। एक कोई भी सॉलेड उस्तवाद बाजबा साथ बोले सगी बाहर आके। कोई भी सॉलेड एविडेंस, कोई भी एक नुकता भी दास नहीं सके के बंडेटा पॉलेटिस किता होगी। जान केस नशात तक्रीजा केस किस तरह गलत है। मेरेट थे गलकान, मेरेट नहीं कुल है नहीं। अब ऐसे में ये देखने वाली बात होगी क्या आम आदमी पार्टी राष्ट्रे स्तर पर इंडिया गटवंदन का हिस्सा बनी रहेगी। या फिर अपनी एक अलग रहा चुनेगी।